और मीठा बोलना चाहिए। हम जैसे किसी को कोई हमसे गलत व्यवहार कर भी रहा है तो उस, उससे हम रफ बात नहीं करना चाहिए। जैसे कि कोयल और कौवा, दोनों में अंतर है ना? दोनों दिखने में क्या होते हैं? काले होते हैं। लेकिन कोयल कैसा बोलती है? मीठा बोलती है। और कौवा कैसा बोलता है? कड़वा बोलता है। लेकिन अगर आपके पास गुण है तो आप सबको अच्छे लगेंगे। कोयल काली होते हुए भी सबको अच्छी लगती है, क्यों? क्योंकि वो मीठा बोलती है। तो कविता में कवित्री ने कोयल के माध्यम से हमको ये संदेश दिया है कि हमें हमेशा अच्छा और मीठा बोलना चाहिए, ठीक? फिर है, कविता में कवित्री ने कोयल को चिड़ियों की रानी क्यों कहा है? तो इसका उत्तर होगा, कविता में कवित्री ने कोयल को चिड़ियों की रानी इसलिए कहा है क्योंकि वो हमेशा अपनी माँ का कहना मानती है। तो आपको भी अपने मम्मी पापा का राजा रानी, मम्मी पापा के राजा रानी बनना है तो फिर आपको भी मीठा बोलना पड़ेगा, ठीक है? अच्छा लगा? अब याद हो जाएगा ना आप लोग को, एकदम इजी है ना? चलिए अब बस इतना और कर लेते हैं, फिर हो गया। सही उत्तर पर राइट का चिन्ह लगाइए, ठीक? कोयल कैसा बोलती है? कर्कश बोलती है, मीठा बोलती है, कड़वा बोलती है। बताइए कैसा बोलती है? क्या आएगा उत्तर बताइए? मीठा, है ना? तो मीठा में आप राइट का चिन्ह लगाएँ। फिर है दूसरा, सबसे मीठा बोलना है कोयल को किसने सिखाया है? नानी ने, माँ ने, दादी ने। तो क्या आएगा उत्तर? क्या आएगा? माँ ने। फिर चिड़ियों की रानी किसे कहा जाता है? मैना को, मोर को, कोयल को। क्या आएगा उत्तर? कोयल को। चलिए आज के लिए इतना काफ़ी है। फिर आपको क्या करना है, मैं व्हाट्सएप पे आपको क्वेश्चन आंसर सेंड करूँगी, आप नोट डाउन करेंगे। तब तक के लिए बाय।